सर्दियों में जब लगे वाट्रोब को अपडेट है करना, तक बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्स्प्लोर है करना, बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान आसम का मिजाज बदल रहा है जबकि उत्तर वे मद्य भारत लू की चपेट में है भारतिय मौसम विज्ञान विभाग IMD के मुताबिक अगले 24 घंट के दौरान, राजिस्तान, मद्य परदेश के कुछ हिस्सों, दिल्ली, हिमाचल परदेश और जारखंड के अलग-अलग हिस्सों में लोग चलने की संभावना है IMD ने राजधानी दिल्ली में तेज गरम हवाय चलने की आशंगा जताई है IMD ने दिल्ली के दूर दराज के स्थान उपर 3-6 अपरेल के बीच भीशन गर्मी की चितामी जारी की थी IMD के अनुसार भारतिय भीशन गर्मी तब होती है जब तापमान समाने से 6.4 डिग्री सेल्सीस जादा हो जाता है दिल्ली में आज निवन्तम तापमान 19 डिग्री सेल्सीस जबकि अधिकतम तापमान 49 डिग्री सेल्सीस के आसपास रह सकता है मौसम विभाग के मुताबिक जारखन और आसपास के इलाकों में चक्रवाती हवाओं का छेतर बना हुआ है पस्चिमी विक्षोब के सक्रिय होने से पिहार के मुझफर पूर्ष सहीत अन्य जिलों में हलकी बारिश या बुंदा बांधी की संभावना है बारिश के दोरान 15-20 किलोमीटर की रफ्तार से हवा चल सकती है इसके अलावा सिक्किन, पुर्वत्तर भारत और पश्चिम बंगाल में हलकी से मध्यम बारिश की संभावना है वहीं एक अन्य ट्रफ रेखा तेलांगना से आंतरिक तमिलनाडू तक रायल सीमा और आंतरिक करनाटक तक निचले स्तरों पर फैली हुई है इसके चलते केरल, तमिलनाडू और अंडमान निकोबा दीब समू में गरच चमक के साथ छीटे पर सकते हैं पांच अपरेल के आसपास दक्चिन अंडमान सागर के ऊपर एक चकरवाती हवाव का छेतर बनने की उम्मीद है और 6 अपरेल तक एक कम दबाव का छेतर भी उसी छेतर में विक्सित हो सकता है मौसम विभाग के अनुसार गुजरात में हीट वेव की संभावना है वहीं हैमदाबाद में आज नियूंतम ताफमान 26 डिग्री सेल्सियस और अधिक्तम ताफमान 42 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है हैमदाबाद में आज पुरा दिन मौसम साफ रहेगा इसके अलावा राजिस्थान के जैपूर में आज नियूंतम ताफ़ान 24 और अधिक्तम ताफ़ान 40 डिग्री सेल्सियस रह सकता है बिहार की बात की जाए तो बिहार के पटना में नियूंतम ताफ़ान 24 और अधिक्तम ताफ़ान 35 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है और आज मौसम वहाँ साफ रहेगा वही उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनों का अधिक्तम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 41 डिग्री सेल्सियस रह सकता है पहाडी लागों की बात की जाए तो IMD के मुताबिक हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला का अधिक्तम तापमान आज 18 डिग्री जबकी नियुनतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस रह सकता है वही उत्राखंड की राजधानी देहरादून का नियुनतम तापमान 17 और अधिक्तम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद जताई गई है फिर से आगया है कोरोना घर पर रहने में ही है सब की भलाई अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना बिग्बिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई बिग्बिस खुशियों की अपनी दुकान